क्या कहता है आज का समय दोस्तों आज देश दुनिया का महौल बहुत बदल चुका है परिवर्तन तेज गती का है इसलिए इस परिवर्तन को देखते वे हमें वे खुद में परिवर्तन करना होगा आज सचमुच सेल्फ डिफेंड होने का समय है आपके परिवार के हर सदस्य को अब अपनी लाइफ इस्टाइल चेंज करने की बहुत जरूरत है क्योंकि आगे आने वाला टाइम आसान नहीं है मैं आपको डरा नहीं रहा है आपको अलर्ट कर रहा हूं अब उन्मुक्त आकाश में कल्पनाओं के पंकों में उलना चोड़ना होगा दोस्तों के साथ मस्ती करना चोड़ना होगा समय और परिस्थिति की एहमेद समझनी होगी अगर आप इस्टडी कर रहे हैं तो अपने फेल होने की समभावनाओं को खत्म करना होगा अपने आपको चॉपर की रूप में देखना होगा अगर आप जॉप कर रहे हैं तो आपको एक्स्ट्रा टाइम ऐसी अर्निंग सोर्स की तरफ लगाना होगा कि अगर जॉप चला जाए तो यह अर्निंग आपको चिंता सद है आप अपने आसपास गाओं शहर राज और देश में किस प्रकार की स्थितिय जाने उसके अनुसार आपको चलना होगा दोस्तों सदियों से देश पर जातिवाद धर्मवाद पूजीवाद आतंकवाद हावी है इसे देश का बहुत बड़ा दुर्भागी कहेंगे औ क्योंकि आगे बढ़ने के लिए हमारा प्रयास लगभग सुनने के बराबर है क्योंकि हम जिस परिस्तिती में हैं उससे बाहर निकलना नहीं चाहते हैं हम चाहते ही नहीं अगर हम गरीब हैं तो धनी कैसे बने हम चाहते ही नहीं यदि हम कमजोर हैं तो शक्तिशाली कैसे ब यह 30% कभी नहीं चाहेगा कि 70% हमारी बराबरी में खड़ो इसलिए जातिवाद धर्मवाद पूजिवाद हागी है तो 70% आपस में लड़ेंगे और 30% अपनी तरक्की करते और उन्हें लड़ता देकर खुश होंगे इसलिए आत्म निर्भर तो होना ही पड़ेगा बहुत से देखते वे जीवन जीने के लिए पढ़ाई जरूरी है आपका एजुकेशन ही है जो कदम कदम पर आपको धोखा धरी से बचाएगा तो सिक्षा आपके जीवन संगर्ष को बहुत आसान करने वाली है आप शोशर होने से बच सकेंगे आज का समय और आने वाले समय को देख देखते वे मुझे यही लगता है कि देश के हर परिबार को कानून की जानकारी रखना बेहर जरूरी होगा हर घर में हरतित सम्वेधान की किताब होनी चाहिए हिंदी के साथ इंगलिस का भी नॉलेज होना चाहिए आपको कोई मुर्ख न बना सकें आज समय की यही बनाते हैं और सरकारी हास्पीटल में बेवस्ता बहुत ही बुरी है ऐसी बहुत से नियूज में आपने देखा कि सरकारी हास्पीटल में पेशेंट्स के बगल में लासे पड़ी मेरी आपको क्या लगता है इसका जिम्यदार कौन है आस्पीटल वाले गोवर्मेंट या हम खुद यह कहना पड़ेगा इसके लिए जिम्यवार है हमारी अनपड़ मान सकता आप बैंक में चले जाएए वहां का महौल वहां आपके साथ क्या बेवार है आप किसी भी सरकारी या प्रैवेट संस्ताओं में गुम कराईए प्रैवेट इसकूलों के लूट तो आप जान मतलब क्या है यह सब कोई बीमारी निकली तो आपकी पूरी जिंदगी के कमाई चली जाएगी और कोई गारंटी नहीं बीमारी ठीक होगी या नहीं दोस्तों डेश में पूजिवादियों की यह लूट आज से नहीं बहुत पहले से है हम सब ने देखा दिल्ली मुंबई कलकता जैसे शाहरों में काम करने वाले माजदूर पैदल अपने घर को आने में वीवस थे कमपनियों ने उन्हें तुरंद निकाल दिया कितने रास्ते में मर गए कितने ट्रेन से कटकर मर गए और कितनों ने ट्रेन में भूखे प्यासे दम तोड़े चार-पांच दिन वो ट्रेन की यात्रा किये, भूखे प्यासे और कई ट्रेन्स ने तो भूलकर अपना रूट बदल लिया इन सारी घटनाओं को हम सब ने देखा और अभी भी समस्याओं कम नहीं है अगर इन समस्याओं से हम कुछ नहीं सीखे, तो हमारे लिए आगे कठिन रहा होगी तो इन सब बातों से सबस्ट है कि हमें खुद में परिवारतन लाना होगा समय के मताबिक सोचना होगा अपने आस-पास के युद को सीखाना होगा अभी साकार होगा नेता जी सुबास्चंद बोस, डक्टर भीमरा अंबेटकर, भागत सिंग, चंद सेखर जैसों का स्वोडिम भारत वास्तिविक्ता का भारत, जीसे पहचाने की पूरी दुनिया उसकी सच्चाई की वज़र से और खुसहाली और संपद्दा सही अर्थों में तबी होगा तो जातिपत, भेदभाव बुलाकर, और केवल खुद को भारती मानकर एक दूसरे का सयुक करें सच्चे अर्थों में राष्ट भारती होगी, और असक्षा और गरीबी का समूल ना सो सकेगा खुद को एजुकेट करें, दूसरे को भी एजुकेट करें पहले कदम की पहल, आत्मिस्वास के साथ, बेश्ट वीसेस के साथ, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर हाजिर होंगे अब तक के लिए दीजिए इसाज़त, नमस्कार